प्रेज़ द लॉर्ड। प्रभु यीशु मसीह के नाम में हम आप सभी का आज की चर्च सर्विस में स्वागत करते हैं। मैं आशा करता हूं कि जरूर आज की वर्शिप, आज की आराधना में आपने आनंद किया होगा, परमेश्वर की हजूरी को अनुभव किया होगा, परमेश्वर के साथ आपने बात किया होगा। परमेश्वर ने आपसे, परमेश्वर के आत्मा ने आज से आपसे आज बात किया होगा। प्यारो, आज का जो वचन है, हम सीधे वचन में जाने वाले हैं। आज का जो टाइटल है, जो विषय है मेरा, वो है समय बदल चुका है। समय बदल चुका है। हम लोग इस समय में शायद इसको कोरोना काल कहते हैं, दुनिया उनको कोरोना काल कहती है। दुनिया इस समय को एक अलग नजरिए से देख रही है, परंतु जरूरी यह है कि कलीसिया इस समय को कैसे देख रही है, आप और मैं इस समय को कैसे देख रहे हैं। विश्वासियों ने इन समयों में, जो भी समय से हम गुजरे या गुजर रहे हैं, उसमें विश्वासियों ने क्या सीखा? क्या विश्वासियों को पता है? क्या आपको और मुझे पता है कि bible के हिसाब से यदि bible को हम फ्रंट में रखें तो हम कौन से समय में जी रहे हैं? समय को जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि यदि आप समय को जान जाओगे, समय को, समय का आपको पता चल जाएगा, तो इस समय के हिसाब से मुझे और आपको कैसी तैयारी करनी है, क्या तैयारी करनी है, ये सब पता चलेगा। कैसे जीना है यह पता चलेगा। मैं हमेशा कई लोगों को जब मैं मिलता हूं, कुछ ऐसी बातें निकलती है, मैं हमेशा लोगों को कहता हूं, it is not about how much do you know, but it is all about how much we apply. हम कितना जानते हैं यह मायने नहीं रखता है, पर हम कितना उनका पालन करते हैं, हमारे जीवन में कितना अप्लाई करते हैं, वो मायने रखता है। It is not about how much you are aware of, but it is all about how much you are prepared for. यह मायने नहीं रखता है कि आप कितने जागरूक हो कि कौन से समय है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, but it is all about, मायने यह रखता है कि क्या आप तैयार हो, क्या आपने कोई तैयारी की है इस समय को जानकर, इस समय को पहचान कर। आइए हम छोटी दुआ करते हैं और हम वचन में जाएंगे। प्यारे परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से हम आपके चरणों में आते हैं। पिता, हम धन्यवाद करते हैं आपकी भलाइयों के लिए, आपकी आशीषों के लिए। आज जो समय आपने हमें दिया है कि हम प्रभु तेरे वचनों से जिस समय में हम जी रहे हैं उस समय को जाने, ताकि प्रभु हम आपके आगमन के लिए, रैप्चर के लिए और जगत के अंत के विषय की जो बातें हैं, जो भविष्य में होने वाली है, आने वाले समयों में जो बनने वाली है, उन सारी बातों के विषय में जानकर प्रभु हमारा उद्देश्य यह है कि आज हम अपने आप को तैयार करें।
आज हम तेरे लिए तैयार हो जाए प्रभु, क्योंकि प्रभु तेरा वचन कहता है कि अंत के दिनों में लोगों का प्रेम ठंडा हो जाएगा, लोग विश्वास में कमजोर हो जाएंगे। पिता, हम आपके पवित्र आत्मा की सहायता मांगते हैं। पवित्र आत्मा, आप हमारे अंदर हो। पवित्र आत्मा, इस पृथ्वी के ऊपर आप हमारे सहयोगी हो, आप हमारे सहायक हो, आप हमारे मार्गदर्शक हो। पवित्र आत्मा, मैं मेरे लिए और सुनने वाले सभी लोगों के लिए, हर एक विश्वासियों के लिए और भविष्य में भी जो लोग इस वच-, वचन को सुने, उन सब के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। पिता, हमारे हृदय और मन को, हमारी आत्मिक आंखों को तू खोल दे प्रभु। हमें सुनने वाले कान और समझने वाला हृदय दे प्रभु, समझने वाला मन दे प्रभु, ताकि प्रभु तेरे वचनों को आप आज हम सुने, सीखे और प्रभु इस वचन के अनुसार हम अपने आप को तैयार कर सके। प्रभु, हम नहीं चाहते हैं कि वी बिकम इग्नोरेंट, हम इग्नोर करें इन सारी बातों को और जैसे आज तक जीते आए हैं हम ऐसे ही सोचे कि आने वाली पीढ़ियों में हमारी भी पीढ़ियों की पीढ़ियों पीढ़ियां ऐसे ही बीत जाएगी और ये दुनिया चलती रहेगी। प्रभु, हम जानते हैं, हम चाहते हैं कि आज हम प्रभु तेरे वचन की सच्चाइयों को जाने, जिस समय में हम जी रहे हैं उस समय को जाने और हम अपने आप को तैयार करें। और जितने भी लोग हमारे संपर्क में आते हैं प्रभु, उन सबको उस धन्य आशा के विषय में प्रभु यीशु मसीह में जो उद्धार और आने वाले दिनों में, आने वाले समयों में जब प्रभु आपका दिन आएगा, आप जब बादलों पर आओगे, उस धन्य आशा को बारे में हम लोगों को बताए, हम खुद अपने आप में तैयार हो और कई लोगों को तैयार करें। पवित्र आत्मा, मैं मेरा हृदय, मन, आत्मा, शरीर, प्राण, मेरे विचार प्रभु आपके हाथों में समर्पित करता हूँ। प्रभु मैं नहीं पर पवित्र आत्मा परमेश्वर आप लोगों के साथ बात करिए, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। <clears throat> मेरे साथ निकालिए लुका रचित सुसमाचार, उसका 21वां अध्याय। लुका रचित सुसमाचार उसका 21वां अध्याय और 24वीं आयत। लुका रचित सुसमाचार उसका 21वां अध्याय और 24वीं आयत। वे तलवार के कोर हो जाएंगे और सब देशों के लोगों में बंदी होकर पहुंचाए जाएंगे, और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा ना हो तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौंदा जाएगा।
प्रभु यीशु मसीह जब अपने शिष्यों के साथ अंत के विषय में बात कर रहे थे, तब सारी बातें करने के दौरान एक चीज परमेश्वर ने ये बताई कि वे यानी कि यहूदी लोग, उस समय का इज़राइल, यहूदी प्रजा, उनके विषय में प्रभु कहते हुए ये बात करते हैं कि वे तलवार के कोर हो जाएंगे और सब देशों के लोगों में बंदी होकर पहुंचाए जाएंगे, और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा ना हो तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौंदा जाएगा। प्रभु यीशु मसीह जब इस पृथ्वी के ऊपर आए, मैं हमेशा कई बार कहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह हमेशा केंद्र में है। चाहे आप समय की बात करो, चाहे आप स्वर्ग की बात करो, चाहे किसी भी चीज की बात करो, प्रभु यीशु मसीह हमेशा केंद्र में होंगे। यदि वर्ल्ड की, पृथ्वी की हम बिबली, अ, अ, यदि उनके बायोग्राफी की बात करें और जियोग्राफी, जियोग्राफिकली यदि हम उसको देखें तो इज़राइल, यरूशलेम वो सारी पृथ्वी का सेंटर है। प्रभु यीशु मसीह ने जन्म क्यों लिया वहां पर? प्रभु यीशु मसीह ने वहां बलिदान क्यों किया? प्रभु यीशु मसीह हमेशा हर एक चिंद्र, अ, हर एक चीज के केंद्र में है। वचन कहता है कि जब दो या तीन मेरे नाम से इकट्ठे होंगे, मैं उनके मध्य में, उनके बीच में नहीं, उनके मध्य में मैं रहूंगा। प्रभु यीशु मसीह सदा हर एक चीज के केंद्र में है। स्वर्ग की बातें भी बहुत सारी है, पर वो हमारा विषय नहीं है, पर प्रभु यीशु मसीह हमेशा सब चीजों के सेंटर में है। तो जब प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी के ऊपर आए, समय के भाग हो गए, है ना, जिसको हम कहते हैं बिफोर क्राइस्ट एंड आफ्टर, नहीं, बीसी एंड एडी, समय के दो भाग हो गए। और यहाँ प्रभु का वचन कहता है कि और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा ना हो तब तक यरूशलेम यहूदी प्रजा को बंदी होकर इस इज़राइल से बेर बिखेर हो जाएंगे, बंदी बनाकर उनको ले जाया जाएगा। और प्रभु यीशु मसीह ने जब ये कहा, उसके बाद 70 एडी में, 70 एडी में फर्स्ट ज्यूइश और रोमन वॉर हुआ था, ज्यूइश और रोमन वॉर। और उस दौरान उसके बाद सभी इजरायली यहूदी लोग पूरे वर्ल्ड में बेर बिखेर हो गए थे, पूरे वर्ल्ड में। और उसको यरूशलेम का पतन, हिस्टोरिकली उनको यरूशलेम का पतन बोलते हैं कि यरूशलेम डिस्ट्रॉय हुआ, यरूशलेम को डिस्ट्रॉय किया गया, जो मंदिर था उनको भी तोड़ दिया। वो सारी बातें यहाँ आगे वचन में आती है। तो जब तक अन्य जातियों का समय पूरा ना हो तब तक इजरायली लोग पूरे वर्ल्ड में बिखर जाएंगे, यानी कि उनका इजराइल, वो इजराइल उस समय में ना रहेगा। तो आज का इजराइल कैसे आया वो भी हम आगे देखेंगे। उसके पहले हम एक और वचन देख लेते हैं। यदि, अ, सिलवांस भाई हमारी सहायता करे तो रोमन्स 11:25, रोमनों की पत्री, पौलुस भी इस बात को दोहराता है क्योंकि परमेश्वर ने उनके साथ भी बात की थी और पौलुस भी इसी चीज को दोहराता है रोमन्स 11:25 में। जब तक अन्य जातियां पूरी रीति से प्रवेश न कर ले तब तक इज़राइल का एक भाग ऐसा ही कठोर रहेगा। जब तक अन्य जातियां पूरी तरीके से प्रवेश ना कर ले। ये या, सारे रेफरेंस आप लिख लीजिए, बाद में आप स्टडी कर सकते हो, इस मैसेज को दोबारा सुनकर आप फिर से इसको ग्रहण कर सकते हो। जब तक अन्य जातियां पूरी तरीके से प्रवेश न कर ले। मेरे प्रियो, यदि आप bible में जब प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी के ऊपर आए, वो यहूदियों के उद्धारकर्ता के रूप में, संसार के उद्धारकर्ता के रूप में ही आए थे, पर सबसे पहले वो यहूदी लोगों के लिए। इसीलिए वचन कहता है कि मैं अपने, वो अपने लोगों के पास आया, पर अपने लोगों ने उनका अंगीकार नहीं किया, उनको ठुकरा दिया। और वो सारी योजना पूरे संसार के लिए, फिर प्रभु यीशु मसीह पहले यहूदियों के लिए और उसके बाद अन्य जातियों के लिए भी वो मार्ग खुला। और पौलुस यहाँ पर कहता है कि अन्य जातियां पूरी तरीके से प्रवेश ना कर ले। कहां पर प्रवेश करना है? स्वर्ग के राज्य के विषय की ये बात है, परमेश्वर के उद्धार की योजना के विषय में ये बात है। यहूदियों ने जब उनको इनकार किया, उनको मसीहा के रूप में वो पहचान नहीं पाए, शास्त्र को जानकर भी, शास्त्र की भविष्यवाणियों को जानकर भी वो समझ नहीं पाए कि आने वाला उद्धारकर्ता जिसकी हम राह देख रहे हैं वो तो आ चुका है और उसका नाम यीशु मसीहा है। क्योंकि वो उनके बीच में जन्मा, क्योंकि उनके मम्मी को वो जानते थे, उनके पापा को वो जानते थे। मरियम के प्रभु यीशु मसीह वर्जिन मैरी के द्वारा प्रभु यीशु मसीह का पवित्र आत्मा के अनुग्रह में, पवित्र आत्मा के प्रभाव से प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। पर उसके बाद मरियम और यूसुफ के और भी पुत्र और पुत्रियां थी, है ना। और इसीलिए वो शायद हो सकता है कि हमारे बीच में ऐसे ही कोई कैसे उद्धारकर्ता हो सकता है। तो कई बार जब हमारे सामने चीजें बनती है हम उनको इग्नोर करते हैं। ये मनुष्य स्वभाव है कि हम फ्यूचर में होगा, कब होगा, ये हमेशा हमारी सोच रहती है। पर जब हमारे सामने चीजें बनती है हम उनको जिस तरीके से देखना चाहिए, जैसे यहूदियों ने गलती की, पूरा नियम शास्त्र जानते थे, भविष्यवाणियां जानते थे, भविष्य वक्ताओं की भविष्यवाणियों को जानते थे, फिर भी जब आने वाला मसीहा आ गया वो उनको समझ नहीं पाए, उद्धारकर्ता के रूप में उसका अंगीकार नहीं कर पाए। हमारे समय में भी जो घटनाएं हो रही है, जो बन रही है, क्या हम उसको देखकर समझ रहे हैं कि हम कौन से समय में जी रहे हैं? और यदि हम उसको समझ रहे हैं तो हम कैसे हमारे जीवन में परिवर्तन ला रहे हैं या क्या कर रहे हैं?
जब तक अन्य जातियां पूरी रीति से प्रवेश ना कर ले, यानी कि ये जो पहली एक आयत हमने देखी लूका रचित सुसमाचार 21वां अध्याय और 24वीं आयत, कि वे तलवार के कोर हो जाएंगे यहूदी प्रजा और सब देशों के लोगों में बंदी होकर पहुंचाए जाएंगे। और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा न हो, यानी कि अन्य जातियों के लिए जो उद्धार का मार्ग खुल गया, जो उद्धार की योजना सभी अन्य जातियों के लिए खुल गई प्रभु यीशु मसीह के बलिदान के बाद, प्रभु यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बाद, प्रभु यीशु मसीह में जो उद्धार की आशा है वो जब अन्य विश्वासियों के, अन्य जातियों के लिए, आपके मेरे अन्य जातियां जब हम बोलते हैं तो यहूदी प्रजा को छोड़कर हर कोई वो अन्य जाति है, आप और मैं अन्य जाति में से, है ना। इस वचन के कॉन्टेक्स्ट में मैं बात कर रहा हूं। तो सभी अन्य जातियों के लिए वो उद्धार का मार्ग, उद्धार की योजना खुल गई। और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा ना हो तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौंदा जाएगा। और ऐसा हुआ। ये एक ही आयत 70 एडी से लेकर 1947 तक, 48 तक, क्योंकि 1948 में क्या हुआ, 1948 में यरूशलेम, यदि आपको, आप गूगल में भी अगर थोड़ा सर्च करोगे आपको पता चलेगा कि इज़राइल देश फिर से कब बना, 70 एडी के बाद, प्रभु यीशु मसीह के बाद जो 70 एडी आता है उसके बाद सीधा 2000 साल का एक पूरा समय आया जिसको हम अन्य जातियों का समय कह सकते हैं, जिसको हम आज भी ग्रेस पीरियड कहते हैं। अभी भी जो आखिरी दानियल जिस विषय में बात करता है, सेवेंटीएथ वीक, सत्तरवा वीक, वो जब शुरू होगा, उसको आने वाले समय में के बारे में यदि हम बोले तो हम उसको कहते हैं, कहते हैं द ग्रेट ट्रिब्यूलेशन टाइम, है ना, महा महाक्लेश काल, जिसके विषय में बीते दिनों में पास्टर अमित जी ने बहुत कुछ अच्छी और डिटेल में चर्चा की थी। हम उसको डिटेल में नहीं देख रहे, पर महाक्लेश काल वो शुरू होगा, उस समय तक का समय, उसमें एक पॉज आया था, एक पॉज, प्रोफेटिक टाइम। देखो, हमारा समय, पृथ्वी पर का समय और परमेश्वर के समय में अंतर है। वहां पर परमेश्वर ने एक पॉज ला दिया था। परमेश्वर हमारे कैलेंडर के हिसाब से नहीं चलते हैं। पूरी दुनिया आज ब्रिटिश कैलेंडर के हिसाब से चलती है, ज्यादातर ब्रिटिश कैलेंडर के हिसाब से चलती है, है ना। तो हमारे बाद दिसंबर में हमारा समय पूरा हो जाता है। पर जब यदि आप ज्यूइश कैलेंडर को देखो तो अभी ही बीते दिनों में ज्यूइश कैलेंडर में एक नया समय शुरू हुआ है, नया साल शुरू हुआ। रोसासाना की जो एक उनको नया साल है, नया साल, जैसे हम नया साल मनाते हैं वो लोग भी नया साल मनाते हैं। तो बीते समय में रोशासाना उन्होंने नया साल बना मनाया, एक नए साल में हम प्रवेश किए। पर प्यारो, यदि इस घटना को हम देखें तो सिर्फ हम नए साल में प्रवेश नहीं किए हैं, हम एक नए दशक में प्रवेश किए हैं। एक new decade has been started, एक न्यू डिकेड, एक नया दशक शुरू हुआ है। और ये जो दशक शुरू हुआ है वो कोई आम दशक नहीं है। क्यों? 1947 में यरूशलेम फिर से स्थापित किया गया, रिस्टोर किया गया। उसकी ऑफिशियल जो डेट है वो है 14 मई 1948। पर कोई भी देश ऐसे ही सीधा अपना रिस्टोरेशन या इजराइल देश की तरह हम अपने आप को जाहिर करते हैं, वो सीधा तो नहीं हो सकता। पहले एक डॉक्यूमेंट बना होगा जहां पर साइन की गया, किया गया होगा और सब लोगों ने समझौता किया होगा। तो वो जो घटना बनी थी वो 1947 में बनी थी, है ना। 1948 वो डिक्लेयर हुआ, जाहिर हुआ। 14th मई 1948 it was, it was proclaimed the declaration of the establishment of the state of Israel. State of Israel तरीके से जाहिर किया गया। पर 1947 में it was duly signed and it was formed on paper as a state of Israel. State of Israel, Israel देश वो 1947 में on paper official, जिसको जो ऑफिशियली जो बातें होती है, जो चीजें होती है, वो 1947 में हुई थी। और उसके एग्जैक्ट 70 इयर्स, एग्जैक्ट 70 इयर्स, यहाँ पर जो हमने वचन पढ़ा था हम फिर से पढ़ते हैं, जब तक अन्य जातियों का समय पूरा ना हो तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौंदा जाएगा। पहले वो यरूशलेम और इजरायली राष्ट्र के रूप में वो था, पर 70 एडी से लेकर 1947 तक कोई इजराइल नहीं था इस पृथ्वी के ऊपर। यानी कि जगह थी पर वहां यहूदी लोग आकर रिस्टोर नहीं हुए थे, इजराइल देश फॉर्म नहीं हुआ था, जो बना 1947 में। और 1947 के बाद जो 2017 की साल थी, it, it was a jubilee year for Jewish people. Jewish लोगों के लिए, यहूदी लोगों के लिए वो जुबिली, यदि आप पुराने नियम में पढ़ो तो वो जुबिली ईयर का बहुत ही महत्व होता था। और जुबिली ईयर यदि हम 1947 को भी देखें तो जो इतिहासकार है और जो यहूदी लोग जो शास्त्र के जानने वाले हैं उनको पता है कि Israel, state of Israel jubilee year में ही बन सकता है। और उसके बाद की जो जुबिली आई वो नाइन, अ, टू थाउजेंड सेवेंटीन, दो हजार सत्रह में हुई। और 2017 में क्या घटना बनी, तो 2017 में Jerusalem became the capital. US जो Donald Trump, president Donald Trump जब आए, उन्होंने इजराइल के प्रति काफी ध्यान दिया। इजराइल के, इजराइल की जो गरिमा थी वो तो थी, पर उनको एक स्टेट के रूप में, एक कैपिटल के रूप में, क्योंकि उनकी टेरिटरी डिफाइंड नहीं थी, है ना। आज भी जो बड़ा प्रश्न है इजराइल और पैलेस्टाइन के बीच में, वो है जेरूशलेम, कि भाई जेरूशलेम किसका है। कोई कहता है हमारा है, इजराइल कहता है कि हमारा है। तो आज भी वो एक बड़ा प्रश्न है। पर जब प्रेसिडेंट आए डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने 2017 में जेरूशलेम को कैपिटल के रूप में जाहिर ने उन्होंने डिक्लेयर किया। और 2018 में, यदि आपने, आपको ये याद हो, 2018 में यूएस एम्बेसी को यरूशलेम में लाया गया। यूएस एम्बेसी को, यानी कि यूएसए जो पूरे विश्व में प्रमुख सत्ता के रूप में इस पृथ्वी के ऊपर है, यूएस प्रमुख सत्ता के रूप में इस पृथ्वी पर है, उन्होंने डिक्लेयर किया। वो जब अपनी एम्बेसी ले जाता है, मतलब कि वो जाहिर करता है कि यरूशलेम वो इजराइल का भाग है और वो इजराइल की कैपिटल है, जो पहले तेल अवीव हुआ करती थी, अब यरूशलेम। मैंने एक फोटो भेजा था हमारे मीडिया टीम को, यदि वो बता सकते हैं तो वहां दिखाए। तो बीते दिनों में, थोड़े ही दिनों पहले यूएस ने ये डिक्लेयर किया कि यदि कोई व्यक्ति, यदि कोई ज्यूइश व्यक्ति यरूशलेम में जन्म लेता है तो उनका पासपोर्ट यरूशलेम को उनका नेटिव के रूप में, उनके पासपोर्ट में यरूशलेम छप कर आएगा, है ना। यरूशलेम, he is a citizen of Jerusalem, he is a citizen of Israel. यदि वो जेरूशलेम में जन्म लेता है तो वो सिटीजन ऑफ इजराइल है, इजराइल का वो सिटीजन है, ऐसा उनको माना जाएगा। तो उसका अर्थ क्या है कि भाई यरूशलेम वो इजराइल का भाग है, ऐसा वो जाहिर कर रहे हैं। और इन दिनों में टेरिटरी भी, इजराइल की टेरिटरी भी डिफाइन हो रही है, डिफाइन हो चुकी है। ये सारी घटनाएं हमारे समय में बन रही है। एक पीढ़ी 1947 के पहले एक अलग समय था, पर 1947 के बाद एक अलग समय में हम लोग जी रहे हैं। यूएस एम्बेसी को इजराइल में लाया गया, जेरूशलेम में स्थापित किया गया, और जो भी यरूशलेम में जन्म लेंगे उनको इजराइल के सिटीजन के रूप में उनके पासपोर्ट में ये बातें आएगी। तो ये सब हमारे समय में आप देख सकते हो। US announces citizens of Jerusalem, है ना, as a सिटीजन ऑफ इजराइल। तो ये सब हमारे समयों में हो रहा है। आगे हम वचन में जाते हैं। लूका रचित सुसमाचार उसके 21वें अध्याय में हमने 24वीं आयत पढ़ी। तो 70 एडी से लेकर 1947 तक का समय वो अन्य जातियों का समय और एक ग्रेस पीरियड भी हमारे लिए जो उद्धार का समय परमेश्वर ने रखा कि अन्य जातियां भी प्रवेश करे, उनके राज्य में आए, है ना। अन्य जातियों के लिए भी एक द्वार खुला गया जिसके विषय में पौलुस ने रोमन्स 11:25 में बात किया। हम लूका 21 और 25 आगे पढ़ते हैं। सूरज और चांद, उसके बाद क्या होगा? सूरज और चांद और तारों में चिन्ह दिखाई देंगे और पृथ्वी पर देश देश के लोगों को संकट होगा, क्योंकि वे समुद्र के गरजने से और लहरों के कोलाहल से घबरा जाएंगे। सूरज और चांद और तारों में चिन्ह दिखाई देगा, है ना। सूरज और चांद और तारों में चिन्ह दिखाई देगा। तो कई लोग ऐसा कहते हैं कि भाई हम चांद तारों और चिन्हों नहीं, चांद तारे और सितारों में हम विश्वास नहीं करते हैं। जरूरी है हम जोश में नो, जो जोश देखते हैं उसमें हम विश्वास नहीं करते हैं। पर परमेश्वर ने चांद तारे और आकाश की चीजें क्यों बनाई थी? यदि उत्पत्ति में, उत्पत्ति में, उत्पत्ति एक आप घर, ये सिर्फ रेफरेंस लिख लीजिए, उत्पत्ति पहला अध्याय और चौदह चौदहवीं आयत, फोर्टीन वर्स 14 मैं आपके लिए पढ़ता हूं। फिर परमेश्वर ने कहा कि दिन को रात के रात से अलग करने के लिए आकाश के अंतर में ज्योतियां हो, और वो ज्योतियां यानी कि सूरज चांद सितारे, और वो ज्योतियां और वे चिन्हों और नियत समयों और दिनों और वर्षों के कारण हो। सबसे पहला क्या हो? वो साइंस देने के लिए, चिन्ह देने के लिए। किसको चिन्ह देना है? परमेश्वर को चिन्ह की जरूरत नहीं है, इनसे सृष्टि के ऊपर रहने वाले लोगों को चिन्ह की जरूरत है। तो वो ज्योतियां चिन्ह के लिए, सृष्टि के लोगों के लिए। प्रभु यीशु मसीह जब इस पृथ्वी के ऊपर अवतरित हुए, जन्म लिए, तब सबसे पहले कौन आया था प्रभु यीशु मसीह को देखने के लिए? और क्या देखकर आए थे कि भाई आने वाला उद्धारकर्ता, आने वाला इस सृष्टि का राजा, इस पृथ्वी का राजा, इस सृष्टि का राजा, वो जन्म ले चुका है। कैसे उनको पता चला था? जरा सोचिए कैसे पता चला था? एक स्टार, एक तारे को देखकर वो मागी, मागी लोग, मागी, मागियों के राजा, वो तीन राजा वहां और उनके साथ और भी लोग थे, पर वो राजा वहां पर क्या देखकर आए थे? जो चिन्ह था, जो तारा था कि वो जब आएगा, वो उन्होंने देखा उस और उस स्टार को देखकर वो प्रभु यीशु मसीह तक पहुंचे थे। पर वो सिर्फ चिन्ह देने के लिए है ना। मैं जोश जोने की बात नहीं करता हूं, मैं चिन्ह की बात करता हूं कि चिन्ह हमें बताता है कि हमें क्या समझना चाहिए इस समय के विषय में। और पृथ्वी पर देश देश के लोगों को संकट होगा, क्योंकि वे समुद्र के गरजने से और लहरों के कोलाहल से घबरा जाएंगे।
प्यारो, बीते कुछ, अ, आंकड़े मैं देख रहा था, तो बीते इस समय की हम बात करें तो एवरी डे, एवरी डे 55 अर्थक्वेक्स होते हैं, जो पहले उनकी संख्या इतनी सारी नहीं थी। एवरी डे 55। और यदि एक साल की बात करें तो हर साल बीस हजार से ज्यादा अर्थक्वेक, धरती कंप, भूकंप होते हैं हर साल में। टॉर्नेडोस, क्योंकि वे समुद्र के गरजने से और लहरों के कोलाहल से घबरा जाएंगे। एक साल में कम से कम एक हजार से ज्यादा टॉर्नेडोस हर एक अलग-अलग जगह पर आते हैं, क्योंकि हम एक प्रदेश में रहते हैं, एक जगह पर रहते हैं। कई लोगों के, कई लोगों के राष्ट्र या हमारे शहर के आसपास समुंदर नहीं है, यस, इसीलिए ऐसे टॉर्नेडोज के बारे में, उस विपत्ति के बारे में जो ऑलरेडी हो रही है, हमारे ध्यान में नहीं आ रहा है। हम सिर्फ उनको मूवी, अ, टीवीज में देखते हैं, न्यूज में देखते हैं, पर ये सब हो रहा है हमारे समय में। एक साल में बीस, अ, बीस हज-, एक हजार से ज्यादा टॉर्नेडोज और एक साल में बीस हजार के एक, अ, बीस हजार से भी ज्यादा धरती कंप, अर्थक्वेक्स हो रहे हैं। एक दिन में पचपन से ज्यादा अर्थक्वेक हो रहे हैं पूरी सृष्टि की यदि कर हम बात करें तो। और एक घटना को हम देखें इस समय में, जब कोरोना आया है ना, उनसे डरिए मत, वो सिर्फ एक इट्स अ ट्रायल, वो क्या है, एक ट्रायल था जो आने वाले समय में, जो देखो एक परमेश्वर की सत्ता है, परमेश्वर का राज्य है और परमेश्वर के लोग हैं जो इस पृथ्वी के ऊपर परमेश्वर के राज्य को प्रकट करते हैं, परमेश्वर के राज्य को एस्टेब्लिश करते हैं। उसके सामने अंधकार की सत्ता है जो भी इस पृथ्वी के ऊपर राज करना चाहती है। तो इट्स अ कांस्टेंट वॉर, है ना, ये हम एक युद्ध में हैं, चाहे आप मानो या ना मानो, हम आत्मिक रीति से एक युद्ध में है, एक आत्मिक युद्ध। हम परमेश्वर का राज्य स्थापित करना चाहते हैं, शैतान अंधकार की सत्ताएं उनका राज्य स्थापित करना चाहती है। तो एक ट्रायल था कि लोग इस, इस कोरोना से गवर्नमेंट कैसे रिएक्ट करती है, लोग कैसे रिएक्ट करते हैं, क्या लोग गवर्नमेंट का मानते हैं या नहीं मानते हैं, मास्क पहनने के लिए कहा गया तो क्या लोग मानते हैं या नहीं मानते हैं, यदि लोग गवर्नमेंट का मानते हैं, कितना अनुशासन में रहते हैं, तो आने वाले समय में वो जो करना चाहता है उसमें लोग उनको कैसे रिस्पॉन्ड देंगे और वो जो करना चाहते हैं वो योजनाएं कैसे स्थापित की जाए, उसके लिए ये एक सिर्फ ट्रायल था। उस विषय में हम ज्यादा नहीं जाते। तो कोरोना जब आया तो पृथ्वी के इतिहास से ये पहली बार एक घटना हुई थी। एक, अ, जब उत्पत्ति छठा अध्याय यदि आप देखते हो तो पूरी पृथ्वी के ऊपर क्या आया था? बाढ़ आई थी, है ना, बाढ़ आई थी। वो एक घटना थी तो पृथ्वी, पूरी पृथ्वी के ऊपर हुई थी। उसके बाद पहली बार एक घटना हुई जो सारी पृथ्वी के ऊपर हुई और जिसको हम कहते हैं कोरोना, कोविड नाइनटीन की बीमारी, है ना। और ये सब पहली बार हुआ था इतने समय के बाद, whole world has gone through, है ना, पूरी सृष्टि इस कोरोना से प्रभावित हुई पूरी पृथ्वी, सारे देश, हर एक लोग, अमीर हो या गरीब, सर्व देश के लोग, हर एक के लिए ये कोरोना की बीमारी थी और हर एक उनसे प्रभावित हुए। हर एक को गाइडलाइन फॉलो करनी पड़ी, हर एक को अपने घर में लॉकडाउन हो जाना पड़ा, हर एक देश को। तो ये पूरी सृष्टि के ऊपर हुआ था। तो समय बदल चुका है। 1947 जब इज़राइल स्थापित हुआ और जाहिर हुआ, यरूशलेम को अब तो कैपिटल के रूप में जाहिर किया गया है। समय बदल चुका है प्यारो। अब इग्नोर, इग्नोरेंट में मत रहिए। जरूर मैं ये सब बातें मैं क्यों बता रहा हूं, डराने के लिए नहीं। मैं और आप और आने वाले हमारी कलीसिया के लोग, जितने भी लोग को आप जानते हो, कितनों को, कितनों को आप बचाना चाहते हो, समझिए कि समय बदल चुका है और समय थोड़ा ही बाकी है। Rapture can happen at any time, है ना। ये कोरोना, उसको हम एक वार्निंग, यदि उसको लेना है तो एक वार्निंग के रूप में ले सकते हैं कि हमें अपने आप को तैयार करना है, कलीसियाओं को अपने आप में तैयार होना है, लोगों को तैयार होना है। और थोड़ा समय यदि बाकी है, वो कहते हैं कि, अ, हारने वाला दुगनी शक्ति से प्रहार करता है क्योंकि वो जीतना चाहता है। तो हम, हम उसी रीति से इस समय को ले कि पूरा प्रयास करे सुसमाचार के लिए, परमेश्वर के महान आदेश के विषय में पूरा प्रयास करे, पूरा शक्ति लगाए, पूरा जोर लगाए, क्योंकि समय निकट है, समय बदल चुका है। 26वीं आयत, भय के कारण और संसार पर आने वाली घटनाओं की बाट देखते देखते लोगों के जी में जी न रहेगा, क्योंकि आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी। ये सारे प्रभु यीशु मसीह के मुख से निकले हुए वचन हैं। भय के कारण, कोरोना जब आया, सिर्फ बात कर रहे हैं ना, तो एक भय का माहौल हर जगह पे छा गया। बाहर निकलने में डर, घर आते समय डर, सब्जियां या कुछ भी खरीदने में डर, कुछ खाने में डर, कुछ भी पीने में डर, हर एक चीज में भय कि हमें ये बीमारी हो जाएगी, हम मर जाएंगे, हम इससे इफेक्ट, अफेक्ट हो जाएंगे, मेरे कारण मेरे परिवार इसमें इससे संक्रमित हो जाएंगे। एक भय हमेशा छाया रहा। इसीलिए मैं पहले से और हम लोग पहले से कहते थे कि इस भय से बचे रहो। हमें भय का नहीं, हमें दासत्व का नहीं, पर हमें सामर्थ का आत्मा मिला है, क्योंकि वो परमेश्वर का आत्मा हम में है, हमारे अंदर है। आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी। सो इसके ड्यूअल इंप्लीकेशन है। एक इंप्लीकेशन है कि भाई आकाश की शक्तियां, जो अंधकार की ताकतें हैं, जो पतित हुए दूत है, वो पहले आकाश में अपनी सत्ता या अपनी जगह बनाए हुए है और वहां है, तो आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी। वो अपना पूरा प्रयास करेंगे कि लोगों को अंधकार के राज्य में और आने जो उद्धार की आशा है, जो धन्य आशा है कि आने वाली विपत्तियों से लोग बच जाए, उसके विरुद्ध में वो काम करेंगी। उसका दूसरा इंप्लीकेशन है, शायद ये मेरा मानना है, उसकी पूरी जिम्मेदारी मैं लेता हूं कि शायद उल्का वर्षा जिसकी हम सिर्फ हमारे बुक में पढ़ा था, सिर्फ हमारी बुकों में हमने पढ़ा है, पर वो उल्का वर्षा ये पृथ्वी देखे, सदम और गमोरा में कुछ हुआ था, वैसी ही बातें आने वाले समय में हो सकती है और होने वाली है, वो एक अलग, पर इसको आप ड्यूअल रीति से देख सकते हो कि आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी। सत्ताईसवीं आयत, तब वे मनुष्य के पुत्र को सामर्थ और बड़ी महिमा के साथ बादल पर आते देखेंगे। जब ये बातें होने लगे तो सीधे होकर अपने सिर ऊपर उठाना, क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा। ये सब बातें जब होने लगे तो अपना सिर ऊपर उठाना, क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा। ये कौन कह रहा है? ये प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं। प्यारो, कई बार परमेश्वर का धन्यवाद हो कि पीछे बीते दिनों में पास्टर अमित जी ने ये पूरा समझाया था, और नहीं हम बार बार ये कहते हैं कि रैप्चर, प्रभु का पुनरागमन, दूसरा आगमन और एंड टाइम्स, जगत का अंत, इन सबको हम मिक्स कर रहे हैं, उनको मिक्स मत करिए। रैप्चर होगा पहले, जब प्रभु यीशु मसीह बादलों पर आएंगे, वो पृथ्वी पर नहीं आएंगे, है ना, पृथ्वी पर पैर नहीं रखेंगे। सबसे पहले वचन कहता है कि मनुष्य के पुत्र को सामर्थ और बड़ी महिमा के साथ कहां पर आते देखोगे? बादल में, आकाश में, हवा में, है ना, बादल में आते हुए देखेंगे। और रैप्चर होगा, एक घटना होगी जिसको लोग रैप्चर कहते हैं, हम लोग रैप्चर कहते हैं। और उसके बाद प्रभु एक सात साल का ना, हम उसको क्लेश काल बोलते हैं, उसमें भी हम अभी डिटेल में नहीं जा रहे हैं, पर क्लेश काल, और उस दौरान उसके बाद वो उसके समय के बाद प्रभु इस पृथ्वी पर आएंगे और एक हजार साल का राज, जिसका हम हर रोज दुआ में कहते हैं कि प्रभु तेरा राज्य आए, वो कौन सी बात हम करते हैं, कौन सी भविष्यवाणी के लिए हम प्रार्थना करते हैं, कौन सी भविष्यवाणी के लिए प्रभु ने प्रार्थना करना सिखाई। तब उन्होंने कहा कि कहो कि प्रभु तेरा राज्य जैसे जैसे स्वर्ग में तेरी सारी इच्छाएं पूरी होती है, इस पृथ्वी के ऊपर भी तेरी इच्छाएं पूरी हो और तेरा राज्य आए। ये सब बातें जब होने लगे, इज़राइल ऑलरेडी स्थापित हो चुका है, उसके बाद भी सत्तर साल, सत्तर, सत्तर साल, सेवेंटी इयर्स पहली जुबिली हो चुकी है दो, 2017 में। यरूशलेम अब इज़राइल की राजधानी बन चुका है ना, डिक्लेयर हो चुका है। टेरिटरीज डिफाइन की जा रही है, टेरिटरीज, इज़राइल की टेरिटरीज डिफाइन की जा रही है, हो रही है। ये सब आपके और मेरे आंखों के सामने हमारे समय में हो रहा है। इसीलिए मैं कहता हूं कि समय बदल चुका है। तो तब क्या करो, ये सब बातें जब होते हुए देखो, सीधे होकर अपने सिर उठाना, यानी कि प्रार्थना करो, दुआ करो, क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा। देखो परमेश्वर वो भला परमेश्वर है। एक समय एक ही समय में जब आपके सामने विपत्तियां होती है, दुख होते हैं, क्लेश होने वाले हैं, महाविपत्ति का समय आने वाला है, पर परमेश्वर वो दयालु परमेश्वर है, परमेश्वर वो अनुग्रहकारी परमेश्वर है, वो हमेशा छुटके का मार्ग रखता है, वो हमेशा रिडम्पशन का प्लान रखता है। वो आपके और मेरे और सभी के लिए एक रिडम्पशन प्लान उन्होंने रखा है। आप जान जाना कि वो छुटकारे का दिन, छुटकारा, आपका छुटकारा, आपका उद्धार निकट है, वो समय निकट है। और परमेश्वर चाहता है कि आपको और मुझे वो रिडीम करे, हमें उद्धार दे, हमें उन सब बातों से बचाए। उन्नीस, अ, ट्वेंटी नाइन्थ भी आए, अ, ट्वेंटी नाइन्थ, अंजीर के पेड़, एक मिनट, देखो प्रभु यीशु मसीह हमेशा दृष्टांतों में बात करना चाहते हैं ताकि लोग जो नहीं समझ सकते वो भी यदि समझना चाहे तो समझे, पर उस दृष्टांत में गूढ़ रहस्य और मर्म रहते हैं। उसने उनसे कहा, ट्वेंटी नाइन्थ, उसने उनसे एक दृष्टांत भी कहा, अंजीर के पेड़ और सब पेड़ों को देखो, ज्यों ही उनमें कोपलें निकलती है तो तुम देखकर आप ही जान लेते हो कि ग्रीष्म काल निकट है, है ना। देखो हमारे यहाँ हम उनको वसंत ऋतु कहते हैं ना, वसंत ऋतु कि भाई जब पेड़ और पत, जब जितने पेड़ हैं उनके पत्ते बिखरते हैं, उनके ऊपर पत्ते नहीं रहते हैं, पर साथ साथ जैसे ही वो पत्ते बिखर जाते हैं नए पत्ते आते हैं, नए अंकुर फूटते हैं, है ना। मान लो कि परमेश्वर को यदि सिर्फ पेड़ के विषय में बात करनी है, सिर्फ पेड़ का दृष्टांत देना होता, तो परमेश्वर ने अंजीर के पेड़ के विषय में क्यों कहा और सब पेड़? दो बातें परमेश्वर ने की, अंजीर के पेड़ और सब पेड़ों को देखो। देखो परमेश्वर की योजना को समझना है, परमेश्वर के समयों को समझना है, तो सबसे पहले इज़राइल को केंद्र में रखना पड़ेगा। इज़राइल को फोकस में रखते हुए ही सब कुछ समझना पड़ेगा ताकि हम इन समयों को समझे, हम इन बातों को समझे। अंजीर के पेड़ और सब पेड़ों को देखो। देखो अंजीर के पेड़ के भी ऊपर कुपलें आती है और सब पेड़ों के ऊपर भी कुपलें आती है, पर क्यों परमेश्वर ने अंजीर के पेड़ को अलग दर्शाया और सब पेड़ों को अलग दर्शाया? प्रोफेटिकली इसको यदि हमें देखना है तो अंजीर का पेड़ वो इज़राइल को दर्शाता है, इजरायली लोग इज़राइल को दर्शाता है, और सब पेड़ों को यानी कि पूरी दुनिया, इज़राइल को छोड़कर, इजरायली प्रजा को छोड़कर पूरी दुनिया, सब, सब देश, अंजीर के पेड़ और सब पेड़ों को देखो, यानी कि अपनी नजर रखो वहां पर कि वहां पर क्या हो रहा है, और सब पेड़ों को भी देखो। कोपलें निकलती है तो समझ जाना कि ग्रीष्म काल निकट है। Israel as a state of Israel बीते उन, उन्नीस सौ 1947 से पहले 2000 साल तक as a state of Israel नहीं था। 1947 में वो इजराइल देश बना। उसके बाद एक जुबिली भी गुजर गई, एक जुबिली भी गुजर चुकी है। यरूशलेम इजराइल का राजधानी बन चुका है, डिक्लेयर हो चुका है और उनकी टेरिटरीज, इजराइल की टेरिटरीज डिफाइन की जा रही है, मैप उनका बनाया जा रहा है और ये सब हमारे समय में हो रहा है। और दानियल ने जो सत्तरवें सेवेंटिएथ वीक के विषय में बात की थी, तो उनके समय में जब अभिषिक्त सरदार आएगा, उनको काटा जाएगा, यानी कि उनका बलिदान होगा, उससे लेकर जब इजराइल फिर से पुनर्स्थापित हो, फिर से रिस्टोर हो, वो जो समय था वो अन्य जातियों का समय, और एक पॉज, समय में एक पॉज आ गया था और वो सत्तरवां वीक शुरू होगा और वो उसको आप क्लेश काल के रूप में ले सकते हो। और उसकी, उसके समय के बहुत ही निकट हम आ चुके हैं, क्योंकि इजराइल ऑलरेडी फॉर्म हो चुका है, इजराइल रिस्टोर हो चुका है, एक जुबिली चली गई है। आज हमारे समयों में इजराइल की टेरिटरीज डिफाइन की जा रही है। तो ये सब जब बातें आप बनते हुए देखो तो क्या करना, समझ जाना कि ग्रीष्म काल निकट है। इसी रीति से इकतीसवीं आयत, इति, इसी रीति से जब तुम ये बातें होते देखो तब जान लो कि परमेश्वर का राज्य निकट है। तब जान लो कि परमेश्वर का राज्य निकट है। बीते समय में आप देखो तो ये साइंस और हिस्टोरियंस सबको यदि हम साथ मिलाए तो इजराइल जब तक बना नहीं था 1947 में, जब वो रिस्टोर नहीं हुआ, लोग वहां पर आकर रहने ल-, नहीं लगे as a Israel, as a state of Israel, बहुत ही कम बारिश उस प्रदेश में पड़ी थी। पर जब से इजराइल आया और इजराइल एज ए आत्मिक रीति से समृद्ध हुआ, वो देश भी समृद्ध हुआ, है ना। वहां आज, आ-, आज पता है कि कई बार लोग वहां वीडियोस और वो सब रखते हैं जब बारिश होती है और ज्यादा बारिश होती है, तो वो बहुत ही सारी बातें हम समझ सकते हैं कि जो अब तक जो बंजर पड़ा हुआ था जो जगह, वो अभी फ्रूटफुल हो रही है, वहां पर कूपलें निकल रही है, वहां ग्रीनरीज ग्रीनरीज है। पूरे वर्ल्ड में इजराइल की सब्जियां, फल, वो सब नो एज ए उनके वखाण किए जाते हैं कि बहुत ही बढ़िया है। जो बंजर था वो अब हरा भरा हो चुका है। जब कोपलें निकलने लगे तो समझ जाना कि ग्रीष्म काल निकट है और जान लो कि परमेश्वर का राज्य निकट है। दानियल, अ, एक इमेज मैंने जो दी थी, आप प्लीज वो स्क्रीन के ऊपर ला सकते हो। दानियल के सम-, दानियल की पुस्तक में दूसरा अध्याय, जो स्टैचू का चित्र था, जो स्टैचू का इमेज था, अ, आप शेयर, अ, करिए। तो वहां पर एक मूर्त, नहीं, नबूकदनेस्सर को एक स्वप्न आया था और स्वप्न में एक मूर्त दिखाई दी थी और उनका कुछ अर्थ था, वो उनका अर्थ नहीं समझ पाया था।
उनका अर्थ वो नहीं समझ पाया था। पर चार राज्य के विषय में वहां पर बात की थी, पूरा डिटेल में हम नहीं जाएंगे। सिर का भाग जो एक बेबीलोन को दर्शाता है, उसके बाद चेस्ट और चेस्ट का भाग जो मिडीज एंड पर्सियंस, पर्सियंस राजाओं को, राजा को और राज्य को दर्शाता था। नबूकदनेस्सर के बाद मादी और पर्शियन लोगों ने वहां पर राज किया। उसके बाद ग्रीस ने जो बेली और उसके नीचे का भाग उनको ग्रीस, ग्रीस राज्य ने राज किया। उसके बाद दो पैर जो आयन के थे, लोहे के थे, जो रोमन सल्तनत, रोमन राज्य को दर्शाता था। और सबसे नीचे पैर जहां पर दस उंगलियां होती है ना, दस उंगलियां होती है, तो वो दस, यदि वो चित्र आप इमेज यदि बता सको तो प्लीज शेयर कीजिए, जो पूरा चित्र है स्टैच्यू का। हम आगे बढ़ते हैं। तो वहां लोहे, लोहा, वो जो पैर था, जो एड़ियां थी, वो लोहे की बनी थी और मिट्टी, लोहा और मिट्टी साथ में। तो इसको वो, क्योंकि वो हमारे समय की बात है, वो उस समय की बात नहीं है, वो हमारे समय की बात है कि दस राज्य, दस नेशन साथ मिलकर, पर उसमें लोहा भी होगा और मिट्टी भी। लोहा स्ट्रांग होता है। ब्रिटेन, उसको आज भी लोहे का, लोहे समान राज्य गिना जाता है। और मिट्टी, स्ट्रांग नेशंस और वीक नेशंस, है ना, लोहे के राज्य और मिट्टी के राज्य। पर बीते समय में ब्रिटेन ने उस, वो जो संगठन है उसमें से वो निकल गया, ब्रिटेन उस संगठन में से निकल गया। और ये सब बातें हमारे समय में हो रही है। और एक बड़ा सा पत्थर है नहीं, एक पत्थर आया जो उस मूर्ति के पैरों में लगा और वो ढेर हो गई और सारे राज्य, सारी मूर्ति ढेर हो गई। और उसके बाद वह पत्थर जो मूर्ति पर लगा था वह बड़ा पहाड़ बनकर सारी पृथ्वी में फैल गया। वो कौन है? वो पत्थर कौन है? प्रभु यीशु मसीह। जब प्रभु यीशु मसीह आए, उनके बाद सुसमाचार और परमेश्वर के राज्य की बातें इस पृथ्वी पर फैली गई। एक छोटा सा प्रदेश, एक उसमें एक छोटा सा यरूशलेम, वहां पर एक इंसान आया सृष्टि के लिए, हर एक मानव, मानव जात के लिए उन्होंने बलिदान किया, वो पुनरुत्थान हुआ, लोगों के आंखों के सामने वो स्वर्ग में चढ़ गया। और उसके बाद प्रभु यीशु मसीह के राज्य का सुसमाचार पूरे वर्ल्ड में फैला गया, बड़ा पहाड़ बनकर सारी सृष्टि में फैल गया। और वहां पर प्रभु एक बात कहते हैं, बत्तीसवीं आयत, जब तक ये सब बातें न हो ले तब तक इस पीढ़ी का कदापि अंत ना होगा। इसके भी ड्यूअल इम्प्लीकेशन है। जब प्रभु ने बोला था तो उसके बाद नाइन, नो, सेवेंटी एडी में यरूशलेम को रोंदा गया, वहां के लोगों को मारा गया और जोसेफस करके एक इतिहासकार है वहां के, उनके इतिहास के हिसाब से, जोसेफस के इतिहास के हिसाब से ग्यारह लाख से भी ज्यादा लोग, और दूसरे एक इतिहासकार है वो उनको पांच लाख लोग बताते हैं कि उससे भी ज्यादा लोगों को कत्ल किया गया, मारा गया, और उसका पूरा हिस्ट्री है, आप वो सब पढ़ सकते हो। तो एक वहां पर, और यदि हमारे समय में इसकी बात करें तो 1947 में इजराइल बन चुका है, कोपलें निकल चुकी है, तो समझ जाना कि ग्रीष्मकाल निकट आया है। उसके बाद जुबिली ईयर 2017 में पहली जुबिली पूरी हो चुकी है, और उस समय जो बनना था कि यरूशलेम को एज ए राजधानी कैपिटल जाहिर किया गया है, और जब तक ये सब बातें न बने तब तक इस पीढ़ी का कदापि अंत ना होगा। यानी कि 47 के बाद की पीढ़ी, परमेश्वर का वचन उत्पत्ति 6 में यदि आप पढ़ोगे तो मनुष्य की एक आयु मर्यादा सीमित की गई है ना, 120 साल, 120 इयर्स के मनुष्य ज्यादा से ज्यादा है ना 120 साल तक। तो 1947 से 2017 तक 70 इयर्स पूरे हो चुके हैं। इस पीढ़ी का कदापि अंत ना होगा। समझिए, आप होशियार हो, आप समझिए, जिसको कान हो वो सुन ले। 1947 ऑनवर्ड्स पीपल, 1947 के बाद के लोग, जो भी पीढ़ी होगी उसमें ये सब बना रहेगा। जरूरी क्या है कि ये सब बातें जानकर हम कितने तैयार हैं। 34वीं आयत, इसलिए सावधान रहो, ऐसा न हो कि तुम्हारे मन खुमार और मतवालेपन हो जाए, मतवालेपन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्त हो जाए, और वह दिन तुम पर फंदे के समान अचानक आ पड़े। प्यारो, ये मनुष्य स्वभाव है कि भाई हमारे बाप दादा जीते आए, उनके बाप दादा जी गए, आज हम जी रहे हैं और हमारे बाद पीढ़ियां भी जीती रहेगी। ये पृथ्वी जैसे चलती है वो चलती रहेगी। जिनके बच्चे होंगे वो समझ, वो अभी सोच रहे होंगे कि अभी तो मेरे बच्चे का शादी करना बाकी है, अभी मुझे ये काम बाकी है, अभी मुझे वो काम बाकी है, और ये सब हमारे समय में नहीं हो सकता। ये मनुष्य स्वभाव है, मैं किसी को दोष नहीं दे रहा हूँ, पर ये मनुष्य स्वभाव है कि हम चीजों को लाइटली लेते हैं, इग्नोरेंट लेते हैं, इग्नोर करते हैं। पर दानियल जैसा कोई हो जो समझे, जो फास्टिंग करे, 21 दिन, दिन तक फास्टिंग करे कि प्रभु तू मुझे समझा कि वो उद्धार का दिन कब है, वो कब होने वाला है। और परमेश्वर दयालु है, वो समझाते हैं, वो बताते हैं। आप कितने उनको सुनने और समझने के लिए तैयार हो। और मनुष्य का स्वभाव है कि भाई सब ठीक हो, सब ऐसे ही चलता रहे, हम, हम जाएंगे, हमारी बात दूसरी पीढ़ी भी आएगी, तीसरी पीढ़ी भी आएगी, और ये दुनिया चलती है वैसे चलती रहेगी। पर bible कुछ अलग बात करता है।
जब प्रभु कहता है कि आकाश और पृथ्वी टल जाएंगे पर मेरी बातें नहीं टलेगी, इसका मतलब कि आकाश और पृथ्वी टल सकता है और टल जाएगा, पर मेरी बातें नहीं टलेगी, तो ये संभव है। इसलिए सावध रहो, ऐसा न हो कि तुम्हारे मन खुमार और मतवालेपन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्त, सुस्त हो जाए और वह दिन तुम पर फंदे के समान अचानक, प्रभु कहता है कि मेरा आना चोर के समान होगा, और जो तैयार नहीं है हो, ऐसा ना हो कि वह दिन तुम पर फंदे के समान अचानक आ पड़े। क्योंकि 33वीं आयत, वह सारी पृथ्वी के सब रहने वालों पर इसी प्रकार आ पड़ेगा। सिर्फ इजराइल के ऊपर नहीं, सिर्फ India के ऊपर नहीं, सिर्फ अमेरिका के ऊपर नहीं, चाहे आप मानो या ना मानो, सुनने वाले चाहे आप मानो या ना मानो, भविष्य में सुनने वाले चाहे आप मानो या ना मानो, क्योंकि सारी पृथ्वी के सब रहने वालों पर इसी प्रकार वो दिन आ पड़ेगा। इसीलिए क्या करना है, ये सब जानकर, इतनी सारी घटनाएं और प्रूफ के साथ जब किसी ने बात किया, ये सब जानने के बाद भी क्या करना है, कैसे जीना है, इसलिए जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो। जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने, क्योंकि आने वाला जो समय है, क्लेश काल, महाक्लेश काल, उन सब में जो होने वाला है, प्यारो वचन कहता है कि पृथ्वी के शुरुआत से, पृथ्वी सृष्टि के शुरुआत से जो घटनाएं नहीं बनी है, जो विपत्तियां लोगों ने सुनी नहीं है, जो विपत्तियां लोगों ने देखी नहीं है, वैसी विपत्तियां होने वाली है। तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बनो। जागरूक रहो और प्रार्थना करो कि आप बच जाओ। और क्या करो बचने के लिए, और मनुष्य के पुत्र, पुत्र प्रभु यीशु मसीह के सामने खड़े रहने के लिए हम योग्य बने, इसलिए प्रार्थना करो, अपने आप को तैयार करो। देखो परमेश्वर कितना भला है, वो हमेशा रिडेम्पशन का मार्ग रखता है, है ना। हमेशा वो एक योजना रखता है कि उनके लोग जो महाविपत्ति है ना, मैं विपत्ति की बात नहीं कर रहा हूं प्यारो, हिब्रू एक में बताया गया है कि इस आखिरी पूर्व युग में हमारे बाप दादाओं के द्वारा परमेश्वर ने बातचीत की, पर अंत के समय में प्रभु ये अपने पुत्र के द्वारा, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा बात की। अंत के समय में, यानी कि जब प्रभु यीशु मसीह आए तब से अंत का समय शुरू हो गया। वही बात पतरस कहता है कि अंत के समय में परमेश्वर ने अपने पुत्र को भेज दिया। पतरस एक, अ, बीस या सत्रह से बीस में आप देख लेना कि अंत के समय में अपने पुत्र को भेजा। और वही बात यूहन्ना, यूहन्ना की पत्री में जब यूहन्ना कहता है कि प्रियो बच्चे, मेरे बेटो, बालकों, ये अंत का समय है। इंग्लिश में लग-, लिखा है कि it is the last hour. और ये तो यूहन्ना ने 2000 साल पहले कहा था कि it is the last hour.
तो 2000 साल बाद हम इसको कहते हैं, कह सकते हैं कि हम आखिरी कलाक के, आखिरी अवर के, आखिरी मिनटों के, जो भी आपको समझना है, जिनको सुनने के लिए कान हो वो सुन ले। जो हमने बात किया था कि जेंटाइल्स अन्य जातियां का समय पूरा ना हो तक, यानी कि ये जो कुछ भी समय हमें मिला है वो ग्रेस पीरियड है कि जितने भी लोग बच सके प्रभु यीशु मसीह में वो बच जाए, क्योंकि प्रभु अपनी कलीसिया को लेने के लिए आएगा, प्रभु अपने लोगों को लिए, लोगों को लेने के लिए आएगा। पहला करिंथियों, आप पूरे सब रेफरेंस निकाल सकते हो तो निकालिए, पर लिख लीजिए एटलीस्ट, नहीं निकाल सकते हो और आप लिख लीजिए। पहले, पहला करिंथियों, ये वचन सिर्फ मैं पढ़ूंगा और आखिरी एक बात देखकर हम प्रार्थना में जाएंगे। पहला करिंथियों पंद्रहवें अध्याय इक्यावन और बावनवीं आयत, देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूं, हम सब नहीं सोएंगे परंतु सब बदल जाएंगे। जो जिंदा है वो बदल जाएंगे, ग्लोरीफाइड बॉडी। बावनवीं आयत, और यह क्षण भर में पलक मारते ही अंतिम तुरही फूंके, फूंकते ही होगा, क्योंकि कैसे होगा? पल, पलक मारते ही, पल भर में ही, चुटकी बजाते ही, पल भर में एक आंख जैसे फड़कती है उस उतने समय में पलक मारते ही अंतिम तुरही फूंकी, फूंकते ही सब होगा, क्योंकि तुरही फूंकी जाएगी और मुर्दे जो मर चुके हैं प्रभु यीशु मसीह में, मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएंगे और हम जो जिंदा है वो बदल जाएंगे। पहले, पहला थेसलोनिका, फर्स्ट थेसलोनियंस चैप्टर 4 16 और 17, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूंकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे। जब प्रभु बादलों पर आएगा, जो मसीह में मरे हैं, मसीह में मर, हम उनको नहीं आ, आ, मर गए ऐसा नहीं कहते हैं, पर हम क्या कहते हैं, जो मसीह में सो गए हैं, जो, जो मसीह में सो गए वो पहले जी उठेंगे। तब हम जो जीवित है और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे, हवा में प्रभु से मिलेंगे। तो प्रभु कहां पर आएगा? हवा में, बादलों में। पृथ्वी पर पैर अभी नहीं रखा है, हवा में आएगा और ये सब बातें होगी। पहले जो मसीह में मुर्दा है वो जी उठे, जी उठेंगे, उनको एक आत्मिक शरीर मिलेगा और वो बादलों में उठा लिया जाएगा। उसके बाद तुरंत ही जो जिंदा है और प्रभु यीशु मसीह में है, जो प्रभु यीशु मसीह में है, प्रभु यीशु मसीह में उद्धार पाए हैं, जो प्रभु यीशु मसीह के मार्गों पर चल रहे हैं, मसीही लोग नहीं, कान खोलकर सुन ले, जितने क्रिश्चियंस हैं उनके विषय में बात नहीं है। हो सकता है कोई अन्य कोई धर्म में हो, अन्य कोई फेथ में जन्मा हो, पर एक समय आया उनको प्रभु यीशु मसीह का प्रकाशन मिला, प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार मिला और आज वो किसी और कोई भी धर्म में होकर, कोई भी फेथ में रहते हुए, आज जब उनको प्रभु यीशु मसीह का उद्धार का मार्ग मिला, सुसमाचार मिला, उसने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया और जब से वो प्रभु यीशु मसीह में जी रहा है, चाहे उनके ऊपर कोई भी थप्पा लगा हो, है ना, कहने के लिए हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, चाहे कोई भी थप्पा लगा हो, पर यदि वो प्रभु यीशु मसीह में है, प्रभु यीशु मसीह में उद्धार पाए हैं, प्रभु यीशु मसीह के पीछे चल रहे हैं, मसीही लोग नहीं, जो प्रभु यीशु मसीह में है, वो सब उनको एक आत्मिक शरीर मिलेगा और वो उठा लिए जाएंगे। आखिरी बात, तीतस उसका दूसरा अध्याय और ग्यारहवीं आयत से आगे, ग्यारह, बारह, तेरह, क्योंकि परमेश्वर का वह अनुग्रह प्रकट है। कौन सा अनुग्रह? प्रभु यीशु मसीह में। नियम शास्त्र मूसा के द्वारा आया, पर अनुग्रह और सत्यता प्रभु यीशु मसीह के द्वारा आई। उद्धार की आशा, उद्धार का मार्ग, उद्धार की योजना प्रभु यीशु मसीह के द्वारा आई। प्रभु यीशु मसीह के उस बलिदान में, प्रभु यीशु मसीह के उस पुनरुत्थान में और प्रभु यीशु मसीह में जो विश्वास रखते हैं उनके लिए वह अनुग्रह प्रकट है, जो सब मनुष्य के उद्धार के लिए, सिर्फ मसीहियों के लिए नहीं, सब मनुष्य के उद्धार का कारण है। वो तो कारण है, पर उस कारण को समझकर प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करना पड़ेगा, क्योंकि अनुग्रह उनके द्वारा आया है। उद्धार की आशा, उद्धार का कारण प्रभु यीशु मसीह है। और हमें चेतावनी देता है कि हम अभक्ति और सांसारिक अभिलाषाओं से मन फेर कर इस युग में संयम और धर्म और भक्ति से जीवन बिताए। क्या करना है, ये सारी बातों को तो हमने जान लिया, हम कौन से समय में जी रहे हैं वो हमने जान लिया, पर वो बातें जानकर क्या बैठे रहना है? देखो मैं कितना जानता हूं वो लोगों को बताना है। मैंने पहले ही कहा, how much do you know it doesn't matter, how much you are prepared that matters. कि आप कितने तैयार हो। How much you are aware of it doesn't matter, it is all about how much you are no preparing yourself. आप अपने आप को कितना तैयार कर रहे हो, कितने आप जागरूक हो नहीं, पर कितने आप तैयार हो। तो क्या करना है? सांसारिक अभिलाष, अभिलाषाओं से मन फेर कर, इन संसार की बातों को, बातों से मन फेर कर, इंग्लिश में बहुत अच्छा लिखा है, अनगॉडली लिविंग और वर्ल्डली, सांसारिक जीवन, अनगॉडली जो परमेश्वर का जीवन नहीं है, जो परमेश्वर का स्वभाव नहीं है, वैसे स्वभाव में जीना, झूठ बोलना, चोरी करना, इस संसार की हर एक जो भ्रष्टता है उसमें शामिल होना, तो वो सारी बातों से मन फेर कर इस युग में संयम, यानी कि हमारे समयों में, आपके समय में संयम, और धर्मी जीवन, न्यायी जीवन जीकर, भक्तिमय जीवन जीकर प्रभु, देखो भक्तिमय उसका मतलब नहीं है कि सिर्फ bible पढ़ लिया, चर्च में जाते हैं, भाई हम तो आ, हर एक चर्च सर्विस को अटेंड करते हैं, पर जीवन में क्या हो रहा है, है ना, जीवन में क्या चल रहा है वो मायने रखता है। संयम के साथ, धर्मी जीवन के साथ और भक्तिमय जीवन के साथ जीवन बिताना है ये दुष्ट दुनिया में, और ऐसा जीवन इस दुष्ट दुनिया में बिताना है। और आने वाले समय में ये और भी खराब होता जाएगा। नूह के विषय में भविष्यवाणियों में प्रभु ने एक और चीज कहा था कि जैसा नूह के समय में था, हम ज्यादातर एक ही बात देखते हैं कि भाई लोग शादी करते थे और करवाई जाती थी, उसका मतलब कुछ और है। यदि परमेश्वर ने चाहा तो आने वाले समय में हम देखेंगे कि प्रभु ने जब कहा कि नूह के समय में जैसा था तो क्या था नूह के समय में। सिर्फ एक हिंट देता हूं, सदोम और गमोरा का नाश क्यों हुआ? सदोम और गमोरा का नाश क्यों हुआ था? आप पढ़ लेना, सीखना। नूह के समय में वो ही था, ऐसा ही बातें थे। तो नूह के समय में जैसा था वैसा ही इस समय में भी होगा। प्रभु का आगमन जब निकट होगा तो वैसा ही होगा। तो क्या करना है, ये सारी बातों को जानकर हमें संयम, न्याय और भक्तिमय जीवन बिताना है, परमेश्वर में जीवन बिताना है। और उस धन्य आशा, तेरहवीं आयत, और उस धन्य आशा की, अर्थात अपने महान परमेश्वर और उद्धारकर्ता। कौन है महान परमेश्वर, कौन है उद्धारकर्ता? यीशु मसीह की महिमा के प्रकट होने की बाट जोते रहे। इसको परमेश्वर का वचन धन्य आशा कहता है, जिसके हम बाट देख रहे हैं। उस धन्य आशा की, यानी कि हमारे महान परमेश्वर और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की महिमा के प्रकट होने की बाट जोते रहे। सो बाट जोते रहे, पर कैसे जोते रहे? सिर्फ प्रभु तो कब आएगा उतना नहीं, हमें अपने आप को तैयार करना है, हमारे जीवनों को तैयार करना है, ताकि जब वो अपनी महिमा में आए वो हमें योग्य गिने कि हमें वो उनके साथ ले जाए, उनके राज्य में प्रवेश करने के लिए वो हमें न्यायी गिने, वो हमें धन्य गिने, वो हमें कह सके कि शाबाश, well done my faithful servant. वो हमें कह सके, आपको और मुझे कह सके कि शाबाश मेरे बेटे, मेरे पिता के खुशी में, मेरे पिता के आनंद में सहभागी हो। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आइए हम प्रार्थना करें। प्यारे परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से हम आपके चरणों में आते हैं। पिता, हम धन्यवाद करते हैं आपकी भलाइयों के लिए, आपकी आशीषों के लिए। जो समय में हम जी रहे हैं, जो घटनाएं हमारे समयों में बनी है, उन सबको देखकर प्रभु हम इग्नोरेंट ना रहे, उसको इग्नोर ना करें। पर प्रभु इन सारी बातों के, बातों को समझने के बाद हमने सीखा कि हमें क्या करना है। उस उद्धार की, उस धन्य आशा की हमें बाट जोनी है और अपने आप को तैयार करना है, संयमी जीवन जीना है। इस संसार की अभद्र भ्रष्ट अभिलाषाओं से हमें दूर रहना है और प्रभु हमें अपने आप को एक धर्मी व्यक्ति बनाना है, राइटियस लाइफ हमें रखना है। और परमेश्वर पिता एक भक्तिमय जीवन, तेरे साथ भक्तिमय जीवन मन, मतलब परमेश्वर के साथ के संबंध वाला जीवन हमें जीना है। परमेश्वर पिता हमारी सहायता कर कि हम संयमी जीवन जीवे जिए, हम धर्मी जीवन जिए और प्रभु तेरे साथ के गाढ़ और अटूट संबंध में जिए, क्योंकि रैप्चर और प्रभु तेरे आगमन के विषय में जो घटनाएं होने वाली है वो ऑलरेडी सारी भविष्यवाणियां पूरी हो चुकी है और हम तेरे धन्य आशा की राह देख रहे हैं। पिता तेरी धन्य आशा के लिए, तेरे आने वाले समय के लिए हमें और सुनने वाले हर एक लोगों को तू तैयार कर। परमेश्वर पिता मेरी प्रार्थना है, जितने भी लोग आज बीमार हैं, प्यारो आप कहो कि प्रभु मुझे तू चंगा कर, तेरे राज्य के लिए मैं काम करना चाहता हूँ। कहिए प्रभु से कि प्रभु तेरे राज्य के लिए मैं काम करना चाहता हूँ, मैं लोगों को सुसमाचार देना चाहता हूँ। प्रभु मेरे शरीर की चाहे वो कोई भी बीमारी हो, प्यारो कभी भी ऐसा मत समझो कि बुखार होगा तो चंगा होगा, मुझे हेडेक है तो चंगा होगा। चाहे आपको कैंसर हो, चाहे आपको इस संसार की कोई भी बड़ी बीमारी हो, परमेश्वर के सामने वो एक बीमारी है। बीमारियां बड़ी या छोटी ने वो एक बीमारी, ये हमारा मन है कि ये बड़ी बीमारी ये छोटी बीमारी। कहे परमेश्वर से कि प्रभु मैं तेरे लिए काम करना चाहता हूं, मैं तेरे राज्य के लिए काम करना चाहता हूं। जितना भी समय मेरे पास है प्रभु, मैं किसी ना किसी तरीके से, चाहे सोशल मीडिया के द्वारा, चाहे मेरे मुख के द्वारा, चाहे मेरे संगीत के द्वारा, मेरे, मेरे सॉन्ग्स के द्वारा, मेरी गवाही देने के द्वारा, कुछ नहीं तो प्रभु लोगों को मैं तेरा नाम दूं कि क्या आप प्रभु यीशु मसीह को जानते हो। आप कुछ नहीं कह सकते हो तो कहिए कि आप प्रभु यीशु मसीह को जानो। ट्रैक दे सकते हो, कोई भी रीति से कहिए प्रभु से कि प्रभु मैं तेरे राज्य के लिए काम करना चाहता हूं, मुझे तू चंगा कर, इस शरीर को चंगा कर। प्यारे परमेश्वर पिता, जितने भी लोग आज बीमार हैं, प्रभु यीशु मसीह में जो अधिकार मुझे मिले हो उस अधिकार से इन सारी बीमारियों को मैं डांटता हूं, चाहे वो कोई भी बीमारी हो। प्रभु ऐसा कोई नाम नहीं हो जो तेरे नाम से ऊंचा हो। सब नामों में श्रेष्ठ नाम, सब नामों में ऊंचा नाम वो प्रभु यीशु मसीह तेरा नाम है। और उस सामर्थी नाम से इन सारी बीमारियों को मैं डांटता हूं और हुक्म करता हूं कि इन जीवनों में से, इस शरीरों में से दूर हो यीशु मसीह नासरी के नाम से। प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से चंगे हो जाओ। Be healed right now in the mighty name of Lord Jesus Christ. प्रभु आपका वचन कहता है कि तेरे कोड़े खाने से हम चंगे हो चुके हैं, होंगे नहीं, हम चंगे हो चुके हैं। प्रभु तेरा वचन कहता है पहला पतरस दो और चौबीस में कि प्रभु तेरे घाव से हम चंगे हुए हैं। प्रभु निर्गमन पंद्रह छब्बीस में आप कहते हो कि तू हमारा चंगा करने वाला परमेश्वर है, चंगाई को देने वाला, चंगाई करने वाला परमेश्वर, तेरे नाम से ये सारे लोग, हम सब लोग चंगे हो जाए यीशु मसीह नासरी के नाम से। पिता परमेश्वर, यदि किसी की कोई जरूरत है, पिता मेरी प्रार्थना है जैसा तेरा वचन कहता है, मेरा परमेश्वर उनकी महिमा के संपत्ति में से आपकी हर एक जरूरतों को मसीह यीशु मसीह में पूरा करे। धन्यवाद प्रभु, आपने हमारी प्रार्थनाओं को सुना है। प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन।